भारत ने शुरू किया था पहले 1947 में एक कमज़ोर देश के रूप में, उसके बाद इस शताब्दी के शुरुआत में भारत एक मध्यम ताकतवर देश के रूप में आया, रीजनल कंट्री हुआ, क्षेत्रीय शक्ति हुआ, और अब भारत एक विश्व शक्ति होने के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है।
अच्छा सर, लेकिन अभी देखा जा रहा है, बहुत लोग कहते भी हैं कि इंटरनेशनल लेवल में जो रेपुटेशन अभी जो भारत की बनी है पहले नहीं थी, इसका वजह क्या है एक्चुअली?
देखिए, एक तो पहले भारत के पास इकोनॉमिक पावर उतनी नहीं थी, भारत के पास दिखाने के लिए लोगों को नहीं था कि हमारे पास क्या है, सिर्फ ये कहने के लिए कि हम भूतकाल में हम इतने विश्व गुरु रहे हैं, ये रहे हैं, वो कर रहे हैं। लेकिन अब भारत दिखा रहा है कि उसके पास तेज गति से दौड़ने वाली गाड़ियां हैं, उसके पास सड़कें हैं, उसकी इकोनॉमी ग्रो कर रही है एक लगातार रेट से, उसके लोग ज़्यादा एजुकेटेड हैं। अब भारत ये दिखा रहा था कि अमेरिका में कितने ज़्यादा लोग, अमेरिका या और डेवलप्ड कंट्रीज़ में कितने ज़्यादा वैज्ञानिक, कितने ज़्यादा टेक्नीशियन, कितने ज़्यादा अर्थशास्त्री भारत के हैं। अब हाल में तो चंद्रयान 3 और सूरज पे आदित्य L1 जाएगा, ये सब मंगलयान गया है। ये सब चीज़ें दिखाने के लिए इसमें फिर हमें एडवर्टाइज करने की ज़रूरत नहीं होती, ये दिखता है दुनिया को, विश्व को दिखता है कि हाँ अब जो है भारत के पास शक्ति है, भारत के इसके बावजूद भारत कहीं आक्रमण नहीं कर रहा है, भारत शांति का प्रतीक।
सर, G20 में कुछ जैसे आप अभी जो डिस्कशन हो रहा था, कुछ देश हैं जो मतलब बॉयकॉट कर रहे हैं, या चाइना रशियन प्रेसिडेंट तो नहीं आ रहे हैं और चाइनीज प्रेसिडेंट आएंगे या नहीं है कुछ मतलब नहीं है, तो कुछ जैसे बॉयकॉट कर रहे हैं, जैसे सऊदी अरबिया बोल रहे थे आप, और जो Saudi Arabia and Egypt, तो उसका क्या कारण है एक्चुअली जो आप बोले कश्मीर इशू के लिए क्या है?
Egypt, देखिए रशियन प्रेसिडेंट तो आएंगे, और वो सॉरी चाइनीज़ प्रेसिडेंट आएंगे, रशियन तो नहीं आ रहे हैं।
हाँ हाँ
सऊदी अरेबिया की जहाँ तक बात है, सऊदी अरेबिया के क्राउन प्रिंस जो हैं मोहम्मद बिन सुलेमान, वो न सिर्फ आ रहे हैं बल्कि इसके बाद यहाँ रुकेंगे और 2 दिन प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति से द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। इजिप्ट की जहाँ तक बात है, इजिप्ट का मैं नहीं जानता कि वो आ रहे हैं प्रेसिडेंट की नहीं, लेकिन ये भी हो सकता है कि वो भी आके ही गए हैं। आपको याद होगा कि कुछ महीने पहले इजिप्ट के प्रेसिडेंट आए हैं और बहुत अच्छी तरह से उनकी विजिट बहुत अच्छी रही है और बहुत अच्छा उसका परिणाम बड़ा अच्छा रहा है।
जैसे कहीं ना कहीं आप बोल रहे थे सर कि कश्मीर में अभी पीस है, यही भारत का स्टैंड रहेगा, लेकिन जैसे पाकिस्तान और उसके जो उसके सपोर्टिव नेशन है वो लोग चाहते हैं कि ये यहाँ पे नहीं है बोल के कुछ लोग बॉयकॉट कर रहे हैं, जो इशू अभी आप बोल रहे थे उसके बारे में थोड़ा बोलिए।
देखिए, एक मुर्गा नहीं बोलेगा तो सवेरा नहीं होगा क्या? हाँ, पाकिस्तान की हालत तो एक मुर्गे से भी कम है। उसको अब कितने लोग पाकिस्तान की बात सुनते हैं? आप देखिए, 76 साल में पाकिस्तान बिना नागा हर साल पाकिस्तान वहाँ जनरल असेंबली में कश्मीर का मुद्दा उठाता रहा है। क्या हुआ? ये तो मेरे ख्याल से ऐसे ही है जैसे किसी प्राइमरी स्कूल का केजी वगैरह का बच्चा जो है, हर क्लास में मैडम के आते ही कहता, मैडम इसने मेरी पेंसिल ले ली है, और मैडम कहती है चुपचाप बैठो, मैं बहुत सुन चुकी हूँ। यही हो रहा है, पाकिस्तान हर लेवल पे कह रहा है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है।
सर, आज ओवरऑल लास्ट क्वेश्चन रहेगा, यहाँ जो IIM के स्टूडेंट्स लोगों के साथ किन किन इशू पे, किन किन दिगों पे आपने चर्चा की?
देखिए, हमने चर्चा की कि एक तो G20 क्या है, क्यों है, हमारे लिए क्यों इतना महत्वपूर्ण है और हमारी प्रेसिडेंसी इसके लिए कितना महत्वपूर्ण है। और सबसे बड़ी दो चीज़ें कि G20 से हमारे देश के युवा क्या पा सकते हैं और G20 के प्रोग्राम के तहत हमारे देश के युवा कर क्या सकते हैं।
बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस IIM Sambalpur के स्टूडेंट्स, MBA student ने पूछा और उसमें जियोपॉलिटिक्स कि चाइना क्यों बाइकाट किया, उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। एम्बेसडर त्रिपाठी का आंसर था कि चाइना पॉलिटिकली बाइकाट कर रहा है क्योंकि उसके इंटरनल इश्यूज हैं, वहाँ पे भी पॉवर्टी बढ़ रही है, अनरेस्ट बढ़ रहा है, मिलिट्री बगावत कर रही है। उसको सबको दिखाने के लिए कि नो नो हम तो किंग हैं और इंडिया के साथ डिस्प्यूट है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन ट्रेड जो डेफिसिट जो है कम नहीं हो रहा है, इंडिया और चाइना का ट्रेड अभी भी बिगेस्ट पार्टनर है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन आया कि G20 में इंडिया जो का रोल है वो ग्लोबल पर्सपेक्टिव में क्या डायरेक्शन देगा। उसमें एम्बेसडर जी का कहना था कि इंडिया का जो मॉडल है, इंडिया हमेशा से पीसफुल पे बिलीव करता है, वसुधैव कुटुंबम में बिलीव करता है, वर्ल्ड को एक मानता है, एक फैमिली मानता है। और प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है अभी पूरा दुनिया में लीड कर रहे हैं। तो उस लीडरशिप में एक खासियत है कि इंडिया जो है दुनिया को दिखाना चाहता है कि हम कभी अटैक नहीं किया आज तक किसी कंट्री को, और हमारी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है। अभी वर्ल्ड में 7 से 8% GDP किसी का ग्रोथ नहीं हो रहा है, और ये ग्रोथ कंटिन्यूस हुआ तो 3-4 साल में इंडिया का GDP position third हो जाएगा। उसके बाद अब जियोपॉलिटिकल पोजीशन में इंडिया अभी तक कहीं भी नहीं था, यूनाइटेड नेशंस में इनका पोजीशन नहीं था, सिक्योरिटी काउंसिल में नहीं था। तो अब पोजीशन आ रहा है कि इंडिया का रोल जो है वो जियोपॉलिटिक्स में भी आएगा, यूनाइटेड नेशन में भी इंडिया का रिप्रेजेंटेशन होगा, और फिर जो है जो भी आपके डिफिशिएट हैं ट्रेड के या कन्फ्लिक्ट हो रहे हैं उसमें इंडिया जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चंस थे स्टूडेंट्स के और एम्बेसडर ने बहुत अच्छे से आंसर दिया। उसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे कि इजिप्ट और सऊदी क्यों बाइकआउट किया, तो उन्होंने कहा कि कश्मीर जो है अभी 370 हटने के बाद, 360 हटने के बाद इतना पीसफुल हो गया है, तो वहाँ पे टूरिज़्म का मीटिंग था G20 का, तो पाकिस्तान के प्रेशर से एक दो कंट्री उसको बाइकआउट किए, लेकिन पाकिस्तान की प्रॉब्लम थी, लेकिन बाकी सारे कंट्री पार्टिसिपेट किए, मतलब दुनिया ने एक्सेप्ट कर लिया कि कश्मीर में जो कुछ हो रहा है बहुत अच्छा हो गया है। तो उसके बाद उसका सक्सेस होने से कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा। ट्रेड अभी भी सऊदी अरेबिया के साथ, इजिप्ट के साथ है ही, उसमें कोई कमी नहीं हुआ है। ये सब पॉलिटिकल ड्रामाज होते हैं, वो हुआ है। तो इस तरह से स्टूडेंट का पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा रहा ये university connect programme में।
प्रोफेसर, और एक सवाल है, एक
सर
हाँ
सवाल यह है कि ये शिक्षानुष्ठान है और शिक्षा क्षेत्र में भारत की पोजीशन बहुत अच्छी नहीं है, जबकि हम विश्व नेता, वर्ल्ड लीडर बनने जा रहे हैं।
हाँ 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 हाँ।
तो इसको as an expert in the field आप कैसे देखते हैं?
देखिए, आपने सही कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में in terms of number university world में नंबर 1 है इंडिया, लेकिन क्वालिटी पैरामीटर आता है उसमें बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ की पोजीशन बहुत ख़राब है, तो इस 100 में भी नहीं आ रहा है। बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ हैं यहाँ पे, लेकिन क्वालिटी की प्रॉब्लम है। तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इंडिया का अभी उतना स्तर बढ़ा नहीं है, उसमें बिल्कुल हमको मानना चाहिए। और रिसर्च और इनोवेशंस की कमी है, और टैलेंट अभी भी रिसर्च करने बाहर जाना चाहता है इंडिया का। यहाँ से IIT और IIM में पढ़ने के बाद भी वो US में हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे रिसर्च की क्वालिटी अभी भी इम्प्रूव नहीं हुई है। और मेरे ख्याल से अभी गवर्नमेंट उसको एम्फेसाइज दे रहा है और यूनिवर्सिटी भी समझ गई है, अभी रिसर्च पे फोकस शुरू हो गया है, रिसर्च इनोवेशन स्टार्टअप पे। और अभी आपने देखा होगा इनोवेशन इंडेक्स इंडिया का जो 81 था 7 साल पहले, आज वो 40th हो गया है, 40, जस्ट हाफ, मतलब डबल इंप्रूवमेंट हुआ है। इसका मतलब है कि इनोवेशन बढ़ रहा है वर्ल्ड में, और इनोवेशन बढ़ने का मतलब है कि रिसर्च शुरू हो गया है। और नेक्स्ट 10 ईयर्स में आप देखेंगे सम ऑफ the universities और एटलीस्ट IIM और IIT world के टॉप यूनिवर्सिटी में जाएंगे, क्योंकि ये हमारी टैलेंट है यहाँ पे। अब ये होना है कि बाहर के लोग पढ़ के जब यहाँ पे आएंगे पढ़ाने, तब जाके चेंज आएगा।
सर, एमओयू के बारे में बताइए, क्या एमओयू साइन हुआ?
वो कोई एमओयू आपका साइन हुआ?
वो MOU अभी हमारा होना है, अभी उसके लिए अलग से प्रोग्राम होगा। ये आपने सुना होगा इंडिया एक्सेलरेटर एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इंडिया में स्टार्टअप को प्रमोट कर रहा है, ठीक है। वो पहली बार इंडिया में शुरू हुआ है कि कोई इंडियन स्टार्टअप्स को प्रमोट करने के लिए फंडिंग और उसका वेंचर कैपिटलिस्ट का सपोर्ट मिलने जा रहा है। तो वो उन्होंने बहुत सारी कंट्री में भी डेवलप किया है इंडियंस का, और उनके साथ हमारा MOU sign होने वाला है बहुत जल्दी, फाउंडेशन डे में होगा। और उसमें फिर हम लोग स्टार्टअप कल्चर को यहाँ पे प्रमोट करेंगे, उनके साथ ज्वाइंटली वर्क करेंगे कि कंपनी जो स्टार्टअप में क्रिएट होता है, इनोवेशन ड्रिवन स्टार्टअप, वो कैसे होगा। हमारे IIM के स्टूडेंट्स और बाकी जो हम लोग मास्टर व्यूअर्स और जो को भी इन्वॉल्व करेंगे उसमें कि देखिए दुनिया में जो कंपनी चल रही है अभी नई नई दिशा में, नई नई डायरेक्शन पे, नई टेक्नोलॉजी पे, उसमें कैसे स्टार्टअप को प्रमोट किया जाएगा, उसको सपोर्ट दिया जाएगा, हैंड होल्डिंग दिया जाएगा, लीगल चार्टर्ड अकाउंटेंट का सपोर्ट दिया जाएगा, हर तरह का उसको डायरेक्शन मिलेगा। और वो कल्चर जो है ना कि अभी नौकरी करना है तो नौकरी देने वाली बात शुरू होगी।